नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका आपके पसंदीदा कार्यक्रम ek mulakat में। जैसे कि हर बार हम आपकी मुलाकात एक खास शख्सियत से करवाते हैं, तो इसी तरह आज भी हमारे स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं Satishkumar Ghormade जी, जो कि इंडियन नेवी में वाइस एडमिरल रह चुके हैं। तो चलिए उनसे बातचीत शुरू करते हैं, बट सबसे पहले उनका स्वागत करते हैं। नमस्कार सतीश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम ek mulakat में। आप सतीश जी इतने ऊंचे पद पर रह चुके हैं, आप वाइस एडमिरल रह चुके हैं इंडियन नेवी में, which is the second highest rank in Indian navy. तो आप इस पद तक पहुंचे, ये जो मुकाम आपने हासिल किया है, इसकी इंस्पिरेशन आपको कहाँ से मिली?
सबसे पहले तो मैं नौसेना में उन्नीस सौ चौरासी, नाइनटीन एटी फोर में कमीशन हुआ।
जी।
तो उससे पहले मैं राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल में पढ़ रहा था और वहाँ पर एनडीए ज्वाइन करना सबसे महत्वपूर्ण बात थी उस समय।
जी। जी, जी, जी।
तो इसलिए हमने वो यूपीएससी का एग्ज़ाम दिया और ग्यारहवीं के बाद ही NDA, national defence academy Pune, Khadakwasla.
जी।
तो मेरे पिताजी एयरफोर्स में थे, तो उन्होंने हमें प्रेरणा दी और आगे मुझे ये लगा कि भारतीय नौसेना जो एक ग्लोबल सर्विस है, उसमें अपनी सेवा देना बहुत अच्छा लगेगा।
जी, जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म।
और मुझे उस समय जो मैंने निर्णय लिया, मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि मैंने वो निर्णय लिया कि भारतीय नौसेना में मैं एक कमीशन्ड ऑफिसर की तरह भर्ती हो गया।
जी।
और तब से मुझे प्रेरणा तो मिली है, अ, छत्रपति शिवाजी महाराज से, जिनको कहा जाता है कि जिन्होंने सबसे पहले मराठा नेवी का की स्थापना की थी।
हम्म। ओ। जी, जी।
और ये, ये वो सबसे पहले थे जिन्होंने नौसेना को हमारे व्यापार की सुरक्षा देने के लिए इस्तेमाल किया था।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
और इसीलिए हम ये भी कह सकते हैं कि भारतीय नौसेना की शुरुआत भी हम मराठा नेवी से देख सकते हैं, क्योंकि उस पहले भी तो नौकाएँ थी और चोलाज के समय थी और हमारे हिस्टोरिकल, हमारे मैरीटाइम हिस्ट्री तो बहुत रिच है, लेकिन उस समय वो व्यापार के लिए इस्तेमाल करते थे।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी।
लेकिन व्यापार को सुरक्षा देना जो नौसेना का कर्तव्य है, वो मराठा नेवी में शिवाजी महाराज ने दी।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। जी, जी। तो जैसे आपकी जो रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ इस, अ, पद पे रही हैं, जो आपने टास्क परफॉर्म किए हैं और जो चैलेंजेस आए हैं, थोड़ा आप उसके बारे में हमें विस्तार से बताइए।
नौसेना एक, मैंने जैसे कहा, एक छोटी सर्विस होगी भारत में, लेकिन यह है ग्लोबल सर्विस, क्योंकि समुद्र में हमारा जो हिंद महासागर है, और सबसे पहले यह है कि यही एक समुद्र है जो हमारे देश के नाम पे है।
जी। बिल्कुल। जी। हम्म।
हाँ, और छियासठ प्रतिशत रिसोर्सेस, वर्ल्ड के रिसोर्सेस समुद्र से आते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और हमें, आपको तो ये ज्ञात ही है कि सत्तर प्रतिशत पृथ्वी पर पानी है और 80 प्रतिशत से ज़्यादा पॉपुलेशन है वो समुद्र के 200 किलोमीटर के किनारे रहती है और 90 प्रतिशत व्यापार समुद्र से होता है।
हम्म। पानी है, बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म। अरे वाह!
और आप जो मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, जो केबल और जो डिजिटल डेटा है, लगभग 100 प्रतिशत सबमरीन केबल से आता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। जी, जी, जी। हम्म।
तो इसका महत्व मैरीटाइम और समुद्र का महत्व बहुत ज़्यादा है हमारे, तो इसलिए नौसेना बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है और ये है हमें समुद्री सुरक्षा प्रदान करती है देश के लिए।
काफ़ी बड़ा है। बहुत ज़्यादा है। बिल्कुल। जी, जी।
और देश जो हमारा देश है, जो एनर्जी पे चलता है, क्योंकि फ्यूल और हमारा लगभग 70 से 80 प्रतिशत फ्यूल बाहर से आता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म।
20 से 25 प्रतिशत हम खुद अपने एक्सप्लोरेशन से बनाते हैं।
हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
तो इन सब का और पूरा व्यापार, इसकी सुरक्षा करना नौसेना का उत्तरदायित्व है।
हम्म, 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 जी, जी।
और इससे ज़्यादा चुनौतियाँ भी आती हैं और हमें चाहिए कि हिंद महासागर एक शांति और स्थिरता का स्थान रहे और वह भारतीय नौसेना प्रदान करती है।
जी, जी। हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। प्रदान करती।
तो इसके लिए हमें हमेशा तत्पर रहना पड़ता है कि कोई भी ऐसी चुनौती आए उसको, उसके लिए तैयार रहे और नौसेना को हमेशा सशक्त बनाए।
हम्म। जी। जी, जी, जी। बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने आप में, एंड I am sure आज जो ये जानकारी हमें मिली है ये पहले हमारे पास नहीं थी। जो आपने कहा कि इतनी कठिनाइयाँ, इतने चैलेंजेस आते हैं, तो एक तो है स्पिरिचुअलिटी, एक क्षेत्र, एक क्षेत्र है हमारे देश की सेवा। तो आप क्या समझते हैं कि इसका स्पिरिचुअलिटी का कितना यूज़ है डिफेंस में, नेवी में, हमारे जवानों की स्टेबिलिटी में? जैसे आपने कहा कि शांति और स्टेबिलिटी चाहिए, तो ये हमारे सबसे पहले कहते हैं कि इनर स्टेबिलिटी, क्योंकि बहुत बड़े-बड़े डिसीजंस आप लोगों को लेने होते हैं देश के लिए, तो कितना रोल प्ले करती है स्पिरिचुअलिटी इस सेवा में?
हाँ, हमारी जो सशस्त्र सेनाएँ हैं पूरी देश की सुरक्षा के लिए हैं और ज़्यादातर भारी सुरक्षा है।
जी। बिल्कुल। जी, जी।
तो आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तो एक्सटर्नल सिक्योरिटी के लिए है और जो पैरामिलिट्री फोर्सेस है वो इंटरनल सिक्योरिटी है।
हम्म। जी।
लेकिन वो इंटरनल सिक्योरिटी भी बाहरी सुरक्षा है क्योंकि अपने से बाहर ही है।
हम्म, हम्म।
तो हम ये सुरक्षा प्रदान करते हैं जिससे कि देश में शांति बनी रहे, देश प्रगति करते रहे, आर्थिक प्रगति करते रहे और इस देश के जो जनता है वो शांति से अपना जीवन व्यतीत कर सके।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
स्पिरिचुअलिटी में है आंतरिक स्थिरता और हमेशा स्पिरिचुअलिटी में ये सिखाया जाता है कि हम अंदर के जो विकार हैं, पांच दुश्मन हैं, उन पर विजय प्राप्त करें और हम बाहरी दुश्मनों पर विजय प्राप्त करते हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। सबसे पहले, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
तो इसमें समानताएं तो हैं, लेकिन सबसे महत्व महत्वपूर्ण है अगर हम अंदर के दुश्मनों पर विजय प्राप्त कर सकें तो बाहरी दुश्मनों पर विजय प्राप्त करना और आसान हो जाएगा और हम देश को और शांत बना सके और यही सबसे महत्वपूर्ण है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और इसमें डिफेंस और स्पिरिचुअलिटी में बहुत ज़्यादा रिलेशन है, अच्छा गहरा संबंध है।
हम्म। हम्म।
और अगर ये हम साथ में जोड़ सकें तो हम डिफेंस में और शक्तिशाली और दृढ़ता हम रहेगी और हमारे कार्य करने में हमें और सफलता मिलेगी।
जी, जी। हम्म, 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 हम्म। जी। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बहुत सुंदर। ये रोल अध्यात्म का है। हम्म।
ये रोल सही सही में अध्यात्म का है।
बिल्कुल। तो आप brahmakumaris के सिक्योरिटी सर्विस विंग में आए हैं, आपने कॉन्फ्रेंस अटेंड की है, तो आपका क्या अनुभव रहा और इस कॉन्फ्रेंस में आपको क्या अलग बात लगी जो आप अपने साथ आज यहाँ से लेकर जाएंगे?
ये तो मेरी अभी छठी या सातवीं कॉन्फ्रेंस है इधर की।
जी, जी, अच्छा।
मैं सबसे पहले 2011 में ज्ञान सरोवर में आया था इसी तरह की एक कॉन्फ्रेंस के लिए, और तब सबसे पहली बार आया था।
हम्म। जी, जी। जी।
तब मुझे brahmakumaris इसके बारे में, इस संस्था के बारे में मालूम नहीं था, लेकिन मैं उसमें प्रिंसिपल डायरेक्टर ऑफ पर्सनल था और उस समय मैं अपने ऑफिसर्स और मेन को नॉमिनेट करता था इसी कॉन्फ्रेंस के लिए।
जी। जी। ओ। हाँ। जी, जी। जी।
तो मैंने सोचा मैं भी पता कर लूँ कि इसमें क्या होता है।
हम्म।
तो जब इधर मैं परिवार सहित आया तो मुझे पता लगा कि यह कॉन्फ्रेंस बहुत ही अच्छी, जानकारीपूर्ण और ऐसा ऐसे साइंस और स्पिरिचुअलिटी का जो समन्वय है उसका एक बहुत अच्छा गुलदस्ता है जो हमें मिलता है और इतना अच्छा ज्ञान मिलता है जिससे हम स्वयं को एकदम सशक्त कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो इस बार भी कॉन्फ्रेंस हुई है, इसमें लगभग आर्मी, नेवी, एयरफोर्स और पैरामिलिट्री फोर्सेस के हज़ार सदस्य आए हैं और यह सबसे बड़ा बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई है अभी तक।
जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म। वंडरफुल।
और ये 2000 से शुरू हुई थी, लेकिन जो नींव हमारे स्क्वाड्रन लीडर गाबा जो सिक्योरिटी सर्विसिंग विंग के चेयरमैन हैं और जगदीश भाई ने रखी थी वो 2000 से पहले, वो अभी एक वृक्ष बन गया है।
<laughs> जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी।
और जो सिक्योरिटी सर्विसेज विंग के जो ऑफिसर्स हैं और जो बहनें हैं और माताएं हैं और वाइस चेयरपर्सन हैं शुक्ला दीदी, उनकी मेहनत और नेशनल कोऑर्डिनेटर्स हैं इधर, उन सब ने मिलकर इतनी मेहनत से ये इसको बढ़ाया है कि अभी इसका लाभ बहुत लोगों को मिल रहा है डिफेंस सर्विसेज में।
हम्म, हम्म। जी, जी। जी। बिल्कुल। हम्म। जी। बिल्कुल। तो जैसे कि कॉन्फ्रेंस में आपने बताया कि इस बार हज़ार लोग मैक्सिमम इतने लोग यहाँ पर आए हैं जो brahmakumaris जो ज्ञान सेना के जवानों को दे रही हैं, जो अध्यात्म की ओर उन्हें मोड़ रही है, ये कितना उपयोगी है उन लोगों के लिए, हमारे जवानों के लिए, ये आप बताइए।
ये बहुत ही उपयोगी है। जैसे मैंने कहा कि अगर हम अपने मन की स्थिरता रहे और बैलेंस में रहें तो हमें जो हमारा मुख्य कार्य है कि देश की सुरक्षा, उसके लिए हमें जवानों को, आर्मी को हमेशा युद्ध तत्पर रहना पड़ता है।
हम्म, हम्म। जी। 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 हम्म। जी। बिल्कुल।
तो इसी तरह नौसेना को समुद्र में रहना पड़ता है और वहाँ पर हमें दुश्मन कभी भी मिल सकता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल।
उस दुश्मन को हराने के लिए हमें तैयार रहना पड़ता है और यह हमें इस तरह से तैयार करता है, मन की स्थिति को इस तरह तैयार करता है कि हम कभी भी किसी भी परिस्थिति का सामना बहुत ही निडरता से और निर्भयता से कर सकते हैं और दुश्मन को पराजित करने में हम सदा सक्षम रहेंगे।
हम्म। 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 हम्म, हम्म। जी, जी, जी। हम्म। बिल्कुल।
इसमें हमें बहुत ही शक्ति मिलती है।
जी। जी।
स्पिरिचुअलिटी से तो यही सबसे महत्वपूर्ण हमें मिलता है कि जो भी परिस्थिति हो, चाहे वो शांति के समय हो या युद्ध के समय में हो, उस परिस्थिति को हम अच्छी तरह से, बहुत ही निडरता से और निर्भयता से आसानी से पार कर सकेंगे।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, brahmakumaris के कैंपस भी आपने विजिट किए होंगे, यहाँ का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर आपने देखा होगा, किस तरीके से ये ऑर्गेनाइजेशन काम करती है। तो आपको यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर, यहाँ का एटमॉस्फेयर, यहाँ के लोगों से मिलके क्या महसूस हुआ? क्या अलग बात लगी आपको यहाँ पर दुनिया से, क्योंकि आपको ऑलरेडी इतना अनुभव है और आप इतना कुछ पूरा, I am sure पूरा विश्व भी आप देख चुके होंगे, तो क्या खास बात आपको brahmakumaris की लगी यहाँ पर?
सबसे पहले तो मुझे ये संस्था है जो एक सामाजिक संस्था है, बहुत और एक दिव्य संस्था है, मैं तो जैसे कहूँगा, क्योंकि ये संस्था इस परिसर में जैसे ही हम प्रवेश करते हैं तो एकदम अलग लगता है, क्योंकि इतनी स्वच्छता और यहाँ पर जो कोई भी मिलता है, जो भी भाई बहन इधर हैं, जो कार्य कर रहे हैं, हमेशा हर्षित मुख रहते हैं, उनके चेहरे पे मुस्कान रहती है और कोई भी कार्य कर रहे हैं पूरे दिल से और मेहनत और लगन से कर रहे होते हैं और किसी को किसी पर भी कोई निगरानी नहीं होती है।
जी। जी, जी, बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। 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 हम्म। हम्म। बिल्कुल।
सभी अपना कार्य अपनी मन से कर रहे हैं और कार्य इतने एफिशिएंट फंक्शनिंग होती है इधर।
<laughs> हम्म। बिल्कुल।
मैंने तो इसमें और हमारे सशस्त्र सेनाओं में बहुत समानताएँ देखी, क्योंकि यहाँ अनुशासन है, अनुशासन है, स्वच्छता है, और लेकिन इधर ज़्यादा तो आत्मानुशासन है और इतना आत्मानुशासन है कि किसी को कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा फंक्चुअलिटी है, समय की पाबंदी है, सभी जगह पे कार्य अच्छा हो रहा है और परिसर इतना सुंदर स्वच्छ है, क्योंकि इधर वातावरण तो वायुमंडल तो इसकी इतना अच्छा है कि इधर आते ही सभी के पास सकारात्मक विचार और अच्छे-अच्छे कार्य करने की और श्रेष्ठ कार्य करने की हमेशा मन में ये रहती है और बहुत ही अच्छा लगता है इधर आके।
डिसिप्लिन, अनुशासन, हाँ, बिल्कुल। हाँ, स्वच्छता है और बिल्कुल, बहुत सही। ज़रूरत नहीं। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, और वातावरण। हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी। बिल्कुल।
यही चाहिए कि हमारे पूरी सोसाइटी में, समाज में इनसे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं और, और समाज को दे सकते हैं।
हम्म। हम्म, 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 हम्म। जी। बिल्कुल। तो जैसे brahmakumaris जो आध्यात्मिक ज्ञान दे रही है, आत्म उन्नति की बात करती है, राजयोग मेडिटेशन की बात करती है, क्योंकि मेडिटेशन तो बहुत सारी संस्थाएं भी कराती है, लेकिन brahmakumaris का जो राजयोग मेडिटेशन है उसमें आपको क्या खास बात लगी, क्या अलग बात लगी?
सबसे पहले मुझे राजयोग बहुत ही सहज और विधिपूर्वक समझ लगा और इसमें सहजता इतनी है कि हम ये जो राजयोग मेडिटेशन एक बार सीखने में और ज्ञान प्राप्त करने के बाद यह पता चलता है कि इसको हम किसी समय पे भी कर सकते हैं।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
और सबसे पहले तो ब्रह्म मुहूर्त या amritvela में करना तो बहुत ही ज़रूरी है।
जी, जी।
मैंने अपनी दिनचर्या में इतनी तरह से शामिल कर लिया कि रोज़ तीन साढ़े तीन बजे आँख खुल जाती है और amritvela और मुरली कभी मिस नहीं करता और इसके कारण मुझे बहुत फ़ायदा हुआ।
हम्म, हम्म, हम्म। बहुत सुंदर। जी, जी।
लेकिन राजयोग में ये बहुत ही सहज विधि है कि हम हमेशा ही एक मेडिटेटिव मोड में रह सकते हैं और ज़रूरी नहीं है कि एक जगह पे बैठ के करने की ज़रूरत है, कर्म योग है और कर्म करते समय भी राजयोग कर सकते हैं और दिन भर और इधर की जो ये सिखाया जाता है कि हमेशा स्थिति में रहो कि मैं आत्मा हूँ और जिसे बात कर रहे हैं वो भी एक आत्मा है और उस तरह से अगर हम उस स्थिति में रहें तो हमेशा ये मेडिटेटिव मोड ध्यान में रहते हैं।
हम्म, हम्म। हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। टोटल कर्म योग है। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
और दिन में जो brahmakumaris का जो ट्रैफिक कंट्रोल है और वो अगर पालन करते रहें तो अंदर एक घंटे या डेढ़ घंटे में एक जो एक मिनट का जो
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
ट्रैफिक कंट्रोल आता है को सुन के पूरी अपनी स्थिति और संतुलन में और शांति से भरपूर कर लेते हैं और जिससे कोई भी कार्य कर रहे हैं हाँ मिल रहा डोज मिलता रहता है।
हाँ। बिल्कुल, संतुलन में रहती है। बिल्कुल। हाँ, वो डोज़ है जैसे हर हाँ, डोज़ मिल रहा है आत्मा को। हुँ, बिल्कुल।
तो इसलिए ये ये मुझे बहुत ही सहज लगी क्योंकि इससे पहले मैंने ईशा योगा भी किया था, आर्ट ऑफ लिविंग भी किया था, लेकिन इधर आके मुझे बहुत ही सुकून मिला और आसान लगा और इसको किसी को समझाने में भी बहुत अच्छा लगा कि एक बार सीख लिया और करने लग गए तो अपनी दिनचर्या में इसको आसानी से शामिल कर सकते हैं और हर एक कार्य में इसका लाभ मिलता है और स्पेशलाइजेशन और कठिन कार्य करने में भी <laughs> मदद मिलती है।
हाँ। जी, जी। अच्छा। जी, जी। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी, जी। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ। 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 हाँ, हिम्मत आती है, बिल्कुल।
हम्म।
और ना केवल हर समय कोई भी प्रोफ़ेशन हो, कोई भी ऐज हो, ये कोई भी बाउंड्रीज़ के बियॉन्ड है, क्योंकि एक्चुअली में ये आत्मा के लिए है।
हाँ जी। हाँ जी। सही सही, एकदम सही।
जी, जी। तो जैसे आपने बताया कि brahmakumaris का जो ये रूटीन है, ये इतना श्रेष्ठ है और आप कह रहे हैं कि आप काफ़ी फ़ॉलो भी कर पा रहे हैं, तो आपकी दिनचर्या किस प्रकार से रहती है? क्योंकि इतना बिज़ी शेड्यूल है, तो उस शेड्यूल में आप अपने लिए कैसे समय निकाल पाते हैं, अपनी स्पिरिचुअल लाइफ़ के लिए, अपनी आत्म उन्नति के लिए?
इधर आके मैंने यही सीखा कि दिनचर्या जो नियमित प्रकार से चलती है उसको अपने में अपना लिया तो धीरे-धीरे मैंने अपनी दिनचर्या में ये शामिल कर लिया और मुझे रोज़ तीन साढ़े तीन बजे मेरी आँख खुल जाती है और उससे मैं amritvela साढ़े तीन से चार साढ़े चार तक कर लेता हूँ और उसके बाद मुरली भी सुन लेता हूँ और योगा करता हूँ।
जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ।
राजयोग करने से और मुरली सुनने से बहुत ही फ़ायदा हुआ और इसके कारण क्या हुआ कि मैं जो कभी सोलह घंटे काम करने में भी हमेशा एनर्जेटिक रहे।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। एनर्जेटिक रहे।
तो सुबह से ये शुरू होने के बाद, लेकिन मैं रोज़ नौ साढ़े नौ या दस बजे तो सो जाता था उसके कारण, और सुबह उठ के राजयोग करने के बाद ऑफिस जाने के बाद उधर के कार्य करो और बीच में थोड़ा सा ब्रेक भी ले लेता था दस मिनट का दोपहर के समय।
जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। जी, जी। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन इससे मैं यही कहना चाहूँगा सबको कि ये कितना भी व्यस्त हो लेकिन कभी भी ये योग, राजयोग और फिजिकल एक्सरसाइज या योग जो खुद के लिए ज़रूर करना है।
जी। हुँ। हुँ, हुँ। जी। हाँ, खुद के लिए टाइम निकालना। बिल्कुल।
जिस दिन ज़्यादा व्यस्त हो तो उस दिन तो ज़रूर करना चाहिए, उस तो उस दिन कभी नहीं छोड़ना चाहिए, और इम्पोर्टेंट हो जाती है और काम बहुत आसान हो जाता है।
हुँ। बिल्कुल। <chuckles> उस दिन अपनी चार्जिंग और इम्पोर्टेंट होती है। <chuckles> बिल्कुल। जी, जी, जी। जैसे आपने बताया कि आप राजयोग मेडिटेशन का इतना अभ्यास करते हैं, तो I am sure आपकी जो पोस्ट आपने बताई जिस पद पर आप हैं तो काफ़ी चैलेंजेस, काफ़ी ऐसी परिस्थितियाँ आती ही होंगी। तो कोई ऐसी अनुभव आप हमारे साथ शेयर कीजिए जिसमें आपका राजयोग मेडिटेशन ने आपको बहुत हेल्प की हो।
ये मुझे जब मैं vice chief of naval staff था तो हमें हमारी नौसेना ने एक बहुत ही चुनौती अपने ऊपर ली और उत्तरदायित्व तो लिया कि हम इनोवेशन और डिजिटाइजेशन पे बहुत जोर देंगे।
जी। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी, जी।
और फिर मेरी जो टीम थी, और मैं यही भी कह चाहता हूँ कि राजयोग के कारण हमारी टीम भी बहुत अच्छी हो गई थी, क्योंकि उनको भी पता चल गया था कि शांति से काम करने से और अच्छी तरह से काम कर सकते हैं।
जी। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
तो उन्होंने और टीम ने मिलकर एक चैलेंज लिया था कि हम एक साल में 75 नई टेक्नोलॉजीज़ अपनी नौसेना में शामिल करेंगे, और वो भी इनोवेशन के साथ।
जी।
और वो उसके लिए हमने पिछले साल 18 जुलाई
जी।
को एक स्वावलंबन सेमिनार किया था, और उसकी शुरुआत हमने कुछ 5-6 महीने उससे पहले की थी, से पहले, और तब टीम से शुरुआत की थी कि हम ये चैलेंजेस लेंगे और तैयारी करेंगे कि किस तरह हम कर सकते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो वो 18 जुलाई को हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री ने ये चैलेंजेस लॉन्च किए थे कि नेवी के लिए कि 75 चैलेंजेस जो हम एक साल में पूर्ण करेंगे।
जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो वो जब चैलेंजेस शुरू हुए तो हमने पूरी अपने इंडस्ट्री के साथ कांटेक्ट किया और वो उसके लिए पूरी टीम एक बनाई, यंग ऑफिसर्स की और मिलके, और उन्होंने सबको कांटेक्ट किया और उस चैलेंजेस के लिए हमें प्राइवेट इंडस्ट्री और सभी ने 1100 प्रपोजल्स आए 75 के लिए।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। वंडरफुल, बहुत खूब।
उसमें से हमने 330 सिलेक्ट किए और 330 में से हमने अभी तक नौसेना ने 110 चैलेंजेस के लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिए, और अभी हम एक साल होने वाला है उसका और हो गया, उसमें हम ये चैलेंजेस अभी करेंगे।
जी। हुँ, हुँ। जी, जी। हुँ।
ये बहुत ही चैलेंजिंग जॉब था जब शुरुआत में, क्योंकि इतने कम समय में इनोवेशन करना और वो भी बहुत सारे एजेंसीज को साथ में लाना और अपनी टीम पर पूरा भरोसा करके यंग ऑफिसर्स को इन्फॉर्म डिसीजन मेकिंग देना, तो वो सब बा-, बाबा का था, मेडिटेशन का था और वो मदद कर रहा था।
हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ। बिल्कुल। जी, तो मेडिटेशन और जी, आपकी आत्मिक शक्ति ना स्ट्रेंथ जो थी।
लेकिन हमारी टीम ने बहुत अच्छा काम किया। मैं इसमें से कहूँगा कि <laughs> तो उन्होंने इतना मेहनत से काम किया कि 10 दिन वो आईआईटी में बैठ के रात भर करके वो प्रपोजल्स एग्जामिन कर रहे थे टीम ने, और फिर क्लियर किए।
जी, जी। जब लीडर इतने स्टेबल होंगे तो डेफ़िनिटली टीम भी अपना आउटपुट बहुत अच्छा देगी। जी। हुँ। <chuckles> हुँ, हुँ।
हर 3 दिन में, ये समय में 10 महीने में इतना किया, तो हर 3 दिन में एक नया इनोवेशन हुआ
हुँ, हुँ। हुँ।
जी।
और हर एक महीने में एक नया गेम चेंजर इनोवेशन आगे आया है।
<laughs> वंडरफुल।
तो अभी 10-12 तो ऐसे गेम चेंजर हैं जो वर्ल्ड्स फर्स्ट इनोवेशंस हैं।
ग्रेट।
तो ये एक ऐसे और दूसरी भी स्थितियाँ थी, लेकिन ये तो बहुत महत्वपूर्ण था।
जी, जी। हुँ, हुँ। वेरी इंपॉर्टेंट टास्क और मैं वही कहना चाहूँगी कि जब लीडर इतने स्टेबल होते हैं तो डेफ़िनेटली उनके जो फॉलोअर्स होते हैं, जो टीम होती है, उससे बहुत स्ट्रेंथ मिलती है और उससे ही एक आउटपुट और एक हम सक्सेस को अचीव कर सकते हैं। आप जो सिक्योरिटी सर्विस विंग की सेवाओं से जुड़े हैं, उसका कुछ हमें अनुभव बताइए और उससे क्या लाभ हो रहा है सभी को, वो भी हमें उसका भी कुछ एक ओवरव्यू दीजिए।
ये सिक्योरिटी सर्विसेज विंग की स्थापना लगभग 2001 में हुई थी और उस समय मैंने पहले भी बताया था कि जगदीश भाई और स्क्वाड लीडर गाबा ने इनकी नींव रखी थी।
जी। जी।
उसके बाद इधर सिक्योरिटी सर्विसेज विंग में जो अभी तो वाइस चेयरपर्सन है ब्रह्म कुमारी राजीव गिनी शुक्ला दीदी और हरिनगर सेंटर पूरी तरह से इस, इस कार्य कर रहा है और आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के ऑफिसर्स हैं, इसके जो सदस्य हैं जो ज़्यादातर सेवानिवृत्त है, वो सिक्योरिटी सर्विसेज विंग में काम कर रहे हैं और कुछ सर्विंग ऑफिसर्स भी करते हैं।
जी। हुँ। जी। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
तो उसमें हैं एक कर्नल सती हैं, कैप्टन शिव सिंह हैं, फिर कमोडो घोषाल हैं और स्क्वाड लीडर गाबा तो चेयरपर्सन हैं और कर्नल विकास हैं, ग्रुप कैप्टन भी हैं, आर्मी के भी हैं, ग्रुप कैप्टन सचिन हैं और बहुत ये है।
हुँ, हुँ। जी। जी। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
उन्होंने ये मिलकर के बहुत अच्छी तरह से काम करते हैं और ये दर महीने में वीसी पे काम मिलते हैं और क्या-क्या सेवाएं कर सकते हैं, हाँ, राष्ट्र में पूरे आर्मी, नेवी, एयरफोर्स और पैरामिलिट्री फोर्सेस के लिए।
जी। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। जी।
तो इन्होंने जाके हर एक जगह पे आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के कमांड्स में जाके लोगों को उधर जाके सेशंस लेते हैं और एक टीम बनाई हुई है जो वो सदस्य जाके उनसे छः चार दिन पाँच दिन का प्रोग्राम करते हैं और जिस तरह समय मिलता है उससे बॉर्डर्स पे सी एच एन में जाके कार्य किए हैं, लद्दाख में जाके प्रोग्राम किए हैं और इस नॉर्थ ईस्ट में किए हैं, ईस्ट में किए हैं, डेजर्ट्स में जाके नौसेना के लिए और एयरफोर्स स्टेशंस में भी इस तरह से काम किए हैं।
जी। जी। जी, जी। जी। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी, जी। हुँ।
उसी तरह कोस्ट गार्ड, फिर पुलिस फोर्सेस, पैरामिलिट्री, सीआरपीएफ, बहुत ही।
हुँ, हुँ। जी, जी। काफ़ी बड़ी टीम।
इस बार ही हमारे यहाँ लगभग 12 से 15 सशस्त्र सेनाएं के रिप्रेजेंटेटिव्स आए हैं, तो उनको इससे बहुत फ़ायदा हुआ है क्योंकि अभी स्ट्रेस तो सब जगह पर आ चुका है और है और के कार्य में भी और तरह तरह की चुनौतियाँ आती हैं इंटरनल सिक्योरिटी में, एक्सटर्नल सिक्योरिटी में।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, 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 हुँ। बिल्कुल। बिल बिल्कुल।
तो एक तो स्ट्रेस के लिए कार्यक्रम, फिर पॉजिटिविटी और सेल्फ एम्पावरमेंट और इस तरह के बहुत अच्छे अच्छे कार्यक्रम harmony in relationships, work life balance, इन सब पे बहुत अच्छा काम करते हैं।
हाँ। बिल हुँ, हुँ। ji, ji, ji. कॉन्फ्रेंस। हम्म, हम्म।
तो उससे क्या हो रहा है कि, कि ऑफिसर्स और उनके फैमिलीज़ को भी इसकी फ़ायदा का फ़ायदा हो रहा है।
जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
और सिक्योरिटी सर्विसेज विंग ने कोविड के समय तो ऑनलाइन बहुत अच्छे अच्छे कार्य किए और उसके बाद एक कार रैली शुरू की और कार रैली से पूरे देश में ये कार रैली से सशक्तिकरण और अवेयरनेस कैंपेन किए, जिसमें जाके कार रैली से जाके वेरियस यूनिट्स में प्रोग्राम किए और उससे बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। ये अवेयरनेस। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म। जी। जी।
और देश के, के लिए तो प्रधानमंत्री ने भी एक ऑनलाइन लॉन्च किया था स्वर्णिम भारत की ओर ले जाने के लिए सशक्तिकरण से कैंपेन बहुत अच्छे फॉलो हो रहा है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। स्वर्णिम भारत, बिल्कुल, बिल्कुल। वो कैंपेन अभी ब्रह्मा कुमारीज भी बहुत अच्छे से फॉलो कर रही है उसे वैसे। हम्म।
इस तरह से बहुत अच्छे अच्छे कार्यक्रम किए हैं। तो बड़े बड़े कार्यक्रम में सिक्योरिटी सर्विसेज विंग बहुत अच्छा कार्य कर रही हैं और ये तो सेना में अनुशासन भी है और उससे बहुत अच्छा फ़ायदा भी होता है उनको।
हम्म। जी। जी, बिल्कुल। जैसे आप इतनी विशेष सेवाएँ करते, brahmakumaris से भी इतने समय से जुड़े हुए हैं, तो आपकी फैमिली आपको कितना सहयोग इसमें कर पाती है? वो भी आपके इस राजयोग मेडिटेशन में आपको सहयोग देती हैं?
मैं तो सबसे पहले जब आया था 2011 में तो परिवार सहित आया था, तो उनके साथ उनको भी बहुत अच्छा लगा और मुझे उन पत्नी ने, संस्कृति ने और बच्चों ने भी बहुत सहयोग दिया है कि हमारे कार्य में बहुत चुनौतियाँ थीं, तो उसमें हमने योग भी अपनाया, तो उस समय परिवार का बहुत बहुत सहयोग रहा हर एक कार्य में।
जी। जी, जी। जी, जी। जी, जी। बिल्कुल। हम्म। जी, जी। जी। जी, जी, जी।
हाँ, उन्होंने मुझे सहयोग दिया और जो मेरे योग में भी इतनी मदद की कि और अच्छा योग करने का मौका मिला और समय भी मिला।
हम्म, हम्म। जी।
और इतना ही नहीं कि बच्चे तो हमें कभी अलार्म क्लॉक नहीं लगाते और बोलते हैं कि पापा आप ही उठा दो क्योंकि आप तो उठते ही हो सुबह, तो इसी तरह और मदद मिलती है और प्रोत्साहन मिलता है और वो हमेशा प्रेरणा देते हैं कि आप अच्छा और अच्छा कार्य करो।
जी, जी, जी। हम्म। जी, सही है। हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, बिल्कुल, बहुत सही।
तो यही मैं अपने परिवार का वो ही सहयोग मानता हूँ, बहुत ज़रूरी।
बहुत ज़रूरी भी है। जी, तो सतीश जी एक लास्ट मैसेज आप हमारे व्यूअर्स को क्या देंगे इस, इस मंच से?
मैं यही कहना चाहूँगा सबको कि ये राजयोग मेडिटेशन आप सीखिए और इस संस्था में अगर आप आ सकते हैं, कहीं पर भी मिल सकते हैं तो ज़रूर मिलिए, क्योंकि इसमें इस ज्ञान भरपूर है और जो परमात्मा का ज्ञान सही तरीके से जो सिखाया जा रहा है, क्योंकि एक तो ये संस्था इस तरह चल रही है कि किसी से निस्वार्थ सेवा है और जो भी कार्य कर रहे हैं निस्वार्थ भाव से करते हैं और उनका कार्य है कि सबको सिखाना और सबको देना, बस किसी से कुछ लेना नहीं है, बस देना ही देना है।
जी। जी। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म, बिल्कुल। हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म। जी। सेल्फलेस। जी।
और ये भाव अगर हम अपने निजी कार्य में या व्यवसाय में भी शामिल कर लें तो इससे सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा है।
हम्म। जी, जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी।
और इससे क्या होगा कि पहले तो मन की शांति मिलेगी, मन की शांति से हमारे देश में शांति रहेगी और विश्व शांति रहेगी।
बिल्कुल, हम्म, हम्म। विश्व शांति रहे। तो thank you so much Satish ji, आपने इतने सुंदर और इम्पोर्टेंट जानकारी हमें दी और अपने इतने सुंदर अनुभव हमारे साथ शेयर किए, अपना कीमती समय निकाल कर आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी मुझे इधर बुलाने के लिए और ऐसा मौका देने के लिए। धन्यवाद।
शुक्रिया। तो दोस्तों ये थे Satishkumar Ghormade जी, जिन्होंने अपने इतने सुंदर अनुभव हमारे साथ साझा किए। हम उम्मीद करते हैं आपको ये अनुभव बहुत पसंद आए होंगे। तो अगली बार हम आपसे फिर करेंगे मुलाकात एक नए मेहमान से। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। नमस्कार, ओम शांति।